हेलो कैडेट्स, तो आज अपना ये लास्ट लेक्चर है पहले चैप्टर का नाउन का, ठीक है क्या? अपन ने बहुत सारी चीजें पिछले चार क्लासेस में कवर कर दी है। This is your fifth lecture of your noun. चलो तो बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं। तो आज अपन को पढ़ना है काउंटेबल अनकाउंटेबल नाउन, ठीक है? उसके बाद एक टॉपिक और, फिर चैप्टर खत्म। तो काउंटेबल और नॉन काउंटेबल, अरे सर ये तो नाम से ही समझ में आ रहा है। काउंटेबल जिसको काउंट कर सके, नॉन काउंटेबल अनकाउंटेबल जिसको काउंट ना कर सके। जैसे एप्पल, कितने एप्पल हैं आप काउंट कर सकते हो, chair, pen, bag, bottle, burger, rupees etcetera, इन सब चीजों को आप गिन सकते हो। Noun that can be expressed in number, ऐसे नाउन जिनको आप नंबर्स में रिप्रेजेंट कर सकते हो। Four apple, ten pen, one bag, okay, one bottle, twenty burgers, है कि नहीं? तो जिनको भी आप नंबर्स में दिखा सकते हो, एक्सप्रेस कर सकते हो, उसको बोलेंगे अपन काउंटेबल नाउन। एग्जांपल्स आपके सामने हैं। अब अनकाउंटेबल जैसे मिल्क, आप बोलोगे सर मिल्क को मेजर तो कर सकते हैं, अरे भैया आप मेजर कर सकते हो लेकिन काउंट नहीं कर सकते। ऐसे थोड़ी बोलोगे दो दूध दे दो, आधा लीटर दे दो, एक पाव दे दो, है कि नहीं, एक लीटर दे दो, तो आप लीटर में मेजर कर सकते हो इन चीजों को। मैं ये मना नहीं कर रहा हूं, ना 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 ना, मैं आपको ये मना नहीं कर रहा कि आप इनको मेजर नहीं कर सकते। मैं खाली क्या बोल रहा हूं कि आपको ये सारी चीजों को आप नंबर में एक्सप्रेस नहीं कर सकते। फोर मिल्क, फाइव मिल्क, दस मिल्क, ऑयल, राइस, ठीक है, राइस के दाने अब या तो गिनने गिनोगे क्या? भले अब आप बोलोगे सर राइस के दाने तो गिन सकते हैं अपन, पचास राइस के दाने हैं, बट आप खुद सोचो अगर आप एक किलो भी लोगे तो उसमें कितने राइस के दाने लिखोगे, वन करोड़ राइस के दाने, दो करोड़ राइस के दाने। तो अनकाउंटेबल मतलब जो प्रैक्टिकल भी नहीं है, आप डे टू डे लाइफ में प्रैक्टिकली राइस गिन के नहीं लेते हो दुकान में, दुकान में खरीदने जाते हो तो आप ऐसे बोलते हो भैया पचास दाने राइस का देना, भैया दो करोड़ दाने राइस के देना, किलो में बोलते हो आप मेजर करके, भैया एक किलो दो किलो, काउंट नहीं कर पाते आप उसको, मेजर करके लेते हो। तो इसलिए राइस को भी अपन ने अनकाउंटेबल में लिखा है। कई लोगों को कंफ्यूजन होता है सर राइस तो गिन सकते हैं, भाई प्रैक्टिकली गिनता है क्या? नहीं ना, तो फिर फिर क्या प्रॉब्लम है? चलो फिर नॉलेज, कितना नॉलेज आपको अभी जैसे नॉलेज मिलते जा रहा है इंग्लिश का, है कि नहीं? इतने सारी चीजें आपने देख ली, proper noun, common noun, countable noun, abstract noun, material noun, फिर सिंगुलर प्लूरल नाउन, फिर उसके बाद अपन ने काउंटेबल अनकाउंटेबल नाउन, तो इतना सब कुछ आप नॉलेज इकट्ठा करते जा रहे हो। मनी, कितना किसी का रुपीस आप काउंट कर सकते हो कि हाँ ten rupees, twenty rupees, fifty rupees, ठीक है, बट मनी जो है वो आप काउंट नहीं कर सकते कितना मनी है। शुगर, अब आप बोलोगे अगेन सर शुगर के दाने, अरे भैया मेजर करके लाते हो ना आप, उसको काउंट करके नहीं लेके आते हो। ओके डन, तो ये हो गया आपका काउंटेबल एंड अनकाउंटेबल नाउन। अब एक लास्ट चीज है जेंडर, नाउन में जेंडर जो आपको मालूम है, मैस्कुलाइन, फेमिनाइन, कॉमन और न्यूटर।
मतलब देखो कॉमन मतलब एक ऐसा नाम, एक ऐसा नाउन, एक ऐसा नाम जो कॉमन है बॉयज के लिए भी गर्ल्स के लिए भी, दोनों में, ठीक है। जैसे अगर मैं बोलूं टीचर, तो टीचर के अंदर दोनों आ जाते हैं। जैसे अगर आपकी कोई फीमेल टीचर है तो आप उनको भी टीचर बोलोगे, मेरे को भी टीचर, तो दोनों टीचर, चाहे मेल हो चाहे फीमेल, टीचर टीचर, उसके अंदर तो सब आ गए। अब डॉक्टर, चाहे मेल डॉक्टर हो चाहे फीमेल डॉक्टर हो, डॉक्टर डॉक्टर हो गया, ठीक है। वो अपने गवारपन में देहाती भाषा में डॉक्टर आइन और क्या क्या पता नहीं क्या बोल देते हैं, बट ये डॉक्टर डॉक्टर होता है, चाहे वो लेडीज हो चाहे जेंट्स हो, ठीक है। डॉक्टर इज डॉक्टर। चाइल्ड, अब चाहे वो बॉय हो गर्ल हो, चाइल्ड को चाइल्ड बोलते हैं, तो ये कॉमन हो गए, चाहे बॉयज हो चाहे गर्ल्स हो, same common. Are you getting my point? और न्यूटर जो नॉन लिविंग थिंग है, अब जैसे पेन, एप्पल, कार, ये सब नॉन लिविंग थिंग है, तो इनके लिए अपन कोई जेंडर नहीं, न्यूटर जेंडर, ठीक है। अब बच गया अपना दो, मैस्क्यूलाइन और फेमिनाइन। देखो यहाँ पर मैंने लिखा है कैसे प्रोनाउंसिएट करते हैं, मैस्क्यूलन, मैस्क्यूलन और फेमिनन, ऐसे प्रोनाउंसिएट करते हैं दोनों को। तो अपन को इनके बीच में देखना है कि बहुत सारी चीजों का मैं आपको अभी लिस्ट दूँगा, आपको करके बताऊँगा कि मैस्क्यूलाइन में और फेमिनन में दोनों में क्या क्या अंतर होता है। जैसे अगर मैस्क्यूलाइन में ये बोल रहे हैं तो फेमिनाइन में क्या बोलेंगे, ये पूरा का पूरा मैं आपको एक टेबल दूँगा जो आपको अच्छे से दो तीन बार देख लेना कि आपको ध्यान में होगी, अच्छा इसका ये, इसका ये। अगेन पूरा एकदम रटने की जरूरत नहीं, क्योंकि डे टू डे लाइफ में अपने यूज आता है। जो चीज नहीं आती उसको दो चीज को, दो चार चीजों को बहुत बार देख लो तो कॉमन हो जाएगी। अगे इंग्लिश में कुछ भी नहीं रटने का है भैया, कभी मत रटना, कभी मत रटना, उनको प्रैक्टिस करना, इतना प्रैक्टिस कर लो कि वो अपने आप ऑटोमेटिक रटा जाए, रटने की कोशिश ना हो, प्रैक्टिस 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 करो। Are you getting my point? चलो तो देखो, डिनोट्स मेल, मैस्क्यूलाइन मतलब मेल को डिनोट कर रहे हैं, फेमिनाइन मतलब फीमेल को। देखो एफ ई एम, देखो फीमेल के जैसा वर्ड दिख रहा है, मैस्क्यूलाइन मेल के जैसा, तो मेल को और फीमेल को, ठीक है, मैस्क्यूलाइन एंड फेमिनाइन। एक्चुअली उसको भी मैस्क्यूलाइन नहीं बोलते, मैस्क्यूलन बोलते हैं, मैस्क्यूलन एंड फेमिनिन। ओके, तो जैसे बॉयज, हॉर्स, फादर, हीरो, ये सब क्या हो गए, ये सब आपके हो गए मैस्कुलिन। वही बॉयज का क्या हो जाएगा, गर्ल, हॉर्स का मेयर, फादर का मदर, हीरो का हीरोइन, ये सारे क्या हो गए, फेमिनिन नाउन। ओके, तो नाउन में कन्वर्जन आपको आना चाहिए, जो मैं आपको अभी बताने वाला हूं। इतने सबका बस इतने जितने आपके बोर्ड में है ना, इतना ध्यान रखना। बाकी कुछ कॉमन है जो मैंने एकदम ही कॉमन है नहीं लिखे, ठीक है क्या, सिस्टर ब्रदर ये सब एकदम कॉमन कॉमन मैंने नहीं लिखे क्योंकि आपको पता है, है कि नहीं। चलो तो एक्टर, देखो अब मैं ये सबको फील कर रहा हूं, अगर आप खुद से कोशिश करोगे तो ज्यादा अच्छा है। स्क्रीन को पॉज करके एक बार खुद से पूरा अटेम्प्ट करना, ठीक है, उसके बाद आप आंसर देखना। अभी एक्सरसाइज भी है, ये मत सोचना कि सर एग्जांपल से हमको क्वेश्चंस नहीं आए, क्वेश्चंस अभी भर भर के आएँगे, बीस तीस क्वेश्चंस हर चैप्टर में होंगे, तो टेंशन ना ले, कुछ भी टेंशन ना लो, ओके, सब कुछ कराया जाएगा, हर सब कुछ कराया जाएगा, कोई भी टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है।
चलो, देखो एक्टर एक्टर का क्या हो जाएगा आपका? एक्ट्रेस आपको मालूम है ना एक्टर एक्ट्रेस सुनते रहते हो कॉमन न्यूज़ वगैरह में। Actress R E double S O R दोनों हटके क्या लग जाएगा? आर ई एस ठीक है R E double S actress boy का ई डबल एस नहीं लगेगा गर्ल बॉय का गर्ल ब्राइड ग्रूम दूल्हे राजा का क्या होगा? दुल्हन bride B R I D E bride दुल्हन, दूल्हे राजा। ठीक है कंडक्टर आपके बस वगैरह में होता है ना कंडक्टर तो कंडक्ट्रेस कंडक्ट अब ओ आर हट के फिर क्या लग जाएगा? R E double S same वही जो यहाँ पर हुआ था ओ आर हट के क्या लग गया था? R E double S same वैसे यहाँ पर ओ आर हट के। अगेन किसी भी चीज़ को हंड्रेड परसेंट एकदम स्टिफ मत मानना मतलब कि नहीं ओ आर आएगा तो आर ई एस ही लगेगा। कॉमन जनरली आप याद रख सकते हो कि जनरली जनरल वर्ड ठीक है? डैड का मॉम ड्यूक मतलब राजा तो रानी duchess D U C H E double S ठीक है? एम्परर ये भी महाराज टाइप महाराजा, राजा, ठीक है? एम्परर तो empress E M P E R E double S ठीक है? फियांस मतलब जैसे सगाई हो जाती है ना, शादी नहीं हुई है तो उससे पहले के जो होते हैं, क्या बोलते हैं फियांस मतलब ये सगाई हो रखी है, ठीक है? अपन बुकड हो चुके हैं, वैसे मैं नहीं हुआ हूँ, अपन बुकड हो चुके हैं मतलब बोलते हैं ना फियांस तो F I A N C E तो फियांसी फीमेल को क्या बोलेंगे? फियांसी डबल ई बस फियांस फियांसी फिर जेंटलमैन तो कई लोग बोलेंगे, सर जेंटल वुमेन गवारपन नहीं भैया, गवारपन नहीं, अंग्रेज़ी पढ़ रहे हैं अपन, इंग्लिश, ठीक है? तो जेंटलमैन का होगा lady L A D Y God भगवान का, हे Mata Rani goddess G O double D E double S बोलो क्लियर हुआ? ठीक है क्या? तो देखो कॉमन थे, ठीक है, मान लो मान लो ड्यूक आपने नहीं सुना था, ठीक है? ड्यूक मतलब राजा, डक होता है वो बतख, ठीक है ना? तो ड्यूक है ये डी यू के ई राजा तो ये आपने नहीं सुना था। फियान फियांस फियांसी ये तो आपने सुना है डे टू डे लाइफ में होता रहता है कि नहीं? Gentleman lady god goddess actor actress boy girl ये सब तो ब्राइड ग्रूम ये सब तो सुना हुआ है आपका। तो बहुत सारी चीज़ें कॉमन है जो याद करने की ज़रूरत नहीं है। एक आध है, उनको हाईलाइट कर लो कि भैया नज़र पड़ गई तो एक बार और देख लेंगे, खत्म। टेंशन नहीं लेने का, जब अपन यहाँ पर है तो टेंशन नहीं लेने का। चलो तो गवर्नर गवर्नर का क्या होता है? मेट्रॉन एम ए टी ये नया होगा आपके लिए M A T R O N matron ये नहीं सुना होगा, ठीक है, एक ये नहीं सुना होगा आपने, इनको हाईलाइट करते जाओ। होस्ट बोलते हैं ना होस्ट है आज हमारे तो होस्ट का क्या होगा? होस्टेस होस्टेस ठीक है hunter huntress huntress R E double S R के जगह के आगे आगे क्या जाएगा? E double S husband husband नहीं होगा, ठीक है? हस्बैंड का क्या होता है? Wife W I F E wife ये सब तो कॉमन है भैया।
Host hostess hunter huntress husband wife ये तो एकदम कॉमन है। किंग का क्वीन राजा रानी। एक था राजा, एक थी रानी, दोनों मर गए, खत्म कहानी। लॉर्ड का लेडी ठीक है? अब आप बोलोगे, सर जेंटलमैन का भी लेडी लॉर्ड का भी लेडी बिल्कुल बिल्कुल लॉर्ड का भी लेडी जेंटलमैन का भी लेडी दोनों का lady master mistress M I S T R E double S mistress master का मिस्ट्रेस मिल्क मैन दूध देने आता है ना सुबह, अगर कोई लड़की आए देने तो milk maid M I L K M A I D milk maid monk ठीक है, ये सब तो कॉमन है भैया कॉमन है कॉमन है, मिटा दो कॉमन है कॉमन है कॉमन है, चलो। मॉन्क अरे भैया मॉन्क किसको बोलते हैं? सुने हो ना मॉन्क मतलब वो क्या बोलते हैं ऑरेंज टाइप के कलर का कपड़ा पहने रहते हैं, ठीक है? और फिर उसके बाद सब कुछ घर वर त्याग करके एक पर्टिकुलर अपनी पूरी लाइफ रीजन को रिलीजन किसी एक पर्टिकुलर रिलीजन को जो दे देते हैं, उनको बोलते हैं मॉन्क ठीक है? अब वो अगर मेल है तो मॉन्क फीमेल है तो क्या बोलते हैं इनको? Nun N U N nun ठीक है? मर्डरर मर्डरर है साला, ठीक है? तो मर्डरर का murderess murderess R E double S ठीक है? नेफ्यू नेफ्यू का niece N I E C E lion lioness sir सरेस नहीं होगा। सर का क्या होता है? मैडम या मैम बोल देते हो आप लोग। मैडम क्वेरी ठीक है? टेलर टेलरेस ठीक है? Uncle aunt aunty uncle aunty बोलते हो ना? चलो। Waiter waitress waitress prince princess ये तो सुना हुआ है, बहुत कॉमन है भैया प्रिंस प्रिंसेस पोएट पोएटेज ठीक है negro negress head master head mistress M I S T R E clear देखो, यहाँ पर कोई कोई चीज़ें आपकी नहीं सुनी होगी नेग्रो नहीं सुना हुआ होगा पोएट पोएटेज तो सुना हुआ है प्रिंस प्रिंसेस सुना हुआ है वेटर वेट्रेस सुना हुआ है अंकल आंटी सुना हुआ है tailor tailoress sir madam lion lioness nephew niece अगर नहीं सुना हुआ है, ठीक है? बाकी मॉन्क और नन नहीं अगर सुना हुआ है। देखो, कुल मिला के अगर आप देखोगे तो पाँच छह ही याद करने के हैं, बाकी सब तो common day to day life में यूज़ होता रहता है, ओके? तो चलो, अपन जनरली क्या करते हैं, टेलर भी कॉमन यूज़ करते हैं। जैसे अगर कोई फीमेल टेलर है तो भी अपन टेलर बोलेंगे, कोई मेल टेलर, इसलिए आपको ये वर्ड सुनाई नहीं देता है, तो आप इसकी जगह टेलर भी लिख सकते हो। टेलर को अपन कॉमन लेके चलते हैं, ठीक है, कि टेलर को कई बार अपन कॉमन, भैया कोई मेल है या फीमेल है, अपन टेलर को टेलर ही बोलते हैं डे टू डे लाइफ में अपने, ठीक है। जैसे अंकल आंट हो गया, वेटर वेटर वेट्रेस, ठीक है, अपन यूज करते हैं इसको। प्रिंस प्रिंसेस ये भी अपन यूज करते हैं। पोएट भी पोएट अपन बोल देते हैं, चाहे मेल हो चाहे फीमेल हो, तो अपन ज्यादा यूज दोनों यूज नहीं कर सकते, करते हैं जनरली पोएट ही यूज कर देते हैं, इसलिए आपको ये ज्यादा यूज नहीं है। पोएट आपने आपका सुना हुआ है बहुत बार, पोएटेज नहीं सुना हुआ है, क्यों? क्योंकि अपन जनरली पोएट ही यूज करते हैं। Are you getting my point? तो इसलिए घबराने की जरूरत नहीं है, बहुत सिंपल है, डे टू डे लाइफ में सुनते रहते हैं, जिनको नहीं सुनते उनको खुद यूज करो, खुद यूज करोगे तो इतने प्रैक्टिस हो जाएगी क्योंकि वो कॉमन लगने लग जाएगा। Are you getting my point? चलो, तो नाउन अपन ने पूरा पढ़ लिया। पहले अपन ने देखा था पार्ट्स ऑफ स्पीच, बहुत सारे पार्ट थे, noun, pronoun, verb, adverb, adjective, है कि नहीं? फिर उसमें से अपन ने नाउन चालू किया था। नाउन क्या होता है? नाम, ब्रह्मा जी की बनाई हुई हर चीजों का नाम। कितने टाइप के नाउन थे? फिर अपन ने ये पढ़ा था कितने टाइप के नाउन थे, अपन ने पढ़ा क्या कहते हैं, प्रॉपर, कॉमन, कलेक्टिव, फिर एब्स्ट्रैक्ट, मटेरियल, फिर प्लूरल, सिंगुलर, फिर काउंटेबल, अनकाउंटेबल, फिर जेंडर। फिर उन सभी के बारे में अपन ने पूरा डिटेल में पढ़ा और ये चैप्टर यहाँ पर आपका समाप्त होता है। तो congratulations, you have completed the first chapter. Now the second chapter is pronoun. सबसे ज्यादा एक स्टेटमेंट में जो यूज आता है वो नाउन और प्रोनाउन ही आता है, ठीक है। अब प्रोनाउन होता क्या है, उसकी जरूरत क्या है, ये सब पढ़ेंगे अपन नेक्स्ट चैप्टर में। तो तब तक के लिए अलविदा चाहूंगा। तो तब तक के लिए देखते रहिए सौरभ सर की class. Take care, bye bye, जय हिंद।